कि यहाँ पे देखिएगा कि अपने को क्या दिया हुआ कि लेट आपको ए दिया हुआ, बी दिया हुआ, सी दिया हुआ, डी दिया हुआ, ठीक है, तीनों सेट दिए हुए हैं। अब आपको प्रूफ क्या करना है भाई, ये प्रूफ करना है कि भाई ए क्रॉस ये वाला और ये वाला क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। तो पहले हम एल एच एस को उठाएंगे, फिर आर एच एस को उठाएंगे, फिर दोनों को इक्वेट कर देंगे, दोनों हैप्पी हो जाएंगे तो बोल देंगे कि दोनों इक्वल है, हैप्पी नहीं होंगे तो नॉट इक्वल है, ठीक है। चल तो स्टार्ट करते हैं भाई। तो यहाँ से फर्स्ट है, फर्स्ट है तो भाई ए सेट आपका क्या है, यहाँ पे ए सेट है वन कोमा टू है और बी सेट है वो आपका क्या है भाई वन कोमा थ्री फोर है। और यहाँ से देखिएगा कि आपको क्या चाहिए भाई, ज़्यादा से ज़्यादा सी भी चाहिए यहाँ पे, तो यहाँ से सी भी ले लो आप फाइव कोमा सिक्स। तो जो जो चीज़ें अपने को प्रूफ के अकॉर्डिंग ज़रूरत होगी वो वो सारे ले लेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ से अपने को पहले तो क्या चाहिए भाई, पहले हमें चाहिए कि पहले देखिएगा प्रूविंग क्या करना है। तो यहाँ से देखिएगा कि A cross B intersection C जो इक्वल होना चाहिए वो क्या है, ए क्रॉस बी और इंटरसेक्शन ए क्रॉस सी के इक्वल होना चाहिए। ये हमें प्रूफ करना है। अब ये प्रूफ करना है तो पहले हम क्या देखें भाई, एल एच एस पार्ट को उठा दें। एल एच एस पार्ट क्या है आपका, A cross B intersection C है, इसको फाइंड आउट करते हैं भाई ये क्या है, ये कौन सी खेत की मूली है, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा कि आपको ए की ज़रूरत है, बी पहले हमें क्या ज़रूरत है कि बी इंटरसेक्शन सी की। तो यहाँ से बी कौन सा सेट है, वन टू थ्री फोर, इसका इंटरसेक्शन किसके साथ करो, सी के साथ करो भाई, फाइव और सिक्स, ठीक। चलते हैं भाई इंटरसेक्शन देख लो भाई इसका। तो इंटरसेक्शन देखेंगे तो बी इंटरसेक्शन सी आपके लिए क्या आने वाला भाई, यहाँ पे कोई भी एलिमेंट क्या नहीं है, कॉमन भी नहीं है, फाइव और सिक्स सभी डिस्टिंक्ट है, इसका मतलब ये आ गया फाइव। अब देखिएगा कितना आसान हो गया कि आपको क्या करना है भाई, ए और इंटरसेक्शन क्रॉस है वो बी इंटरसेक्शन सी करना है, इसका मतलब ए और यहाँ पे फाइव। अब ए सेट कुछ भी हो, फाइव का क्रॉस फाइव क्या होता है भाई, फाइव होता है, ठीक है। तो देखते हैं भाई ये वाला भी फाइव आता है क्या, चलो देखते हैं भाई क्या है। अब इसका क्या लेते हैं भाई, आर एच एस पार्ट ले लो भाई यहाँ से। आर एच एस पार्ट क्या है आपका कि यहाँ से है ए क्रॉस बी इंटरसेक्शन करना आपको किसके साथ, ए क्रॉस सी के साथ। तो पहले हम क्या करेंगे, ए क्रॉस बी निकालने वाले हैं यहाँ से, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे ए क्रॉस बी निकालने वाले हैं। तो यहाँ से एक ए की वैल्यू तो कितनी है भाई, ए है वो अपने पास देखिएगा कि वन टू है और क्रॉस जो बी है वो आपका क्या है यहाँ पे वन टू थ्री फोर है। तो यहाँ से ए क्रॉस बी देखिएगा कि क्या है, तो यहाँ से वन One two one three one four, ठीक है। अब देखिए वन का तीर वन को लगा, टू को लगा, थ्री को लगा, फोर को लगा। यहाँ पे देखिएगा कि टू का तीर किसको लगा, टू का तीर वन को लगा, टू का तीर टू को लगा, और टू का तीर किसको लगा, थ्री को, और टू का तीर किसको लगा, फोर को। ये आगे बात समझ में। अब दूसरा क्या आपको, आपके पास भाई ए क्रॉस सी, अब ए क्रॉस सी करना है तो ए को पकड़ो भाई, ए है वो वन टू है, क्रॉस करो किसके साथ, ये आपके लिए सी है, सी है तो फाइव और सिक्स है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ से ए क्रॉस सी, तो वन का तीर लगा किसको, फाइव को, वन का तीर लगा किसको, सिक्स को, फिर टू का तीर किसको लगा, फाइव को। आपको तो ये तीर ही ध्यान में रखने बस। ये यहाँ पे अधिकतर जो खेल हो रहा है वो नंबर्स में खेलेंगे हम, ज़्यादा इतना ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं खेलने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ से देखेंगे तो भाई ये देखो कि किसी में कुछ कॉमन आ रहा है क्या, मेरे को तो नहीं लग रहा कि यहाँ पे तो एलिमेंट ही वन टू थ्री फोर तक थे और यहाँ पे वन टू था लेकिन फाइव सिक्स आ गया, तो कोई चांस ही नहीं है। इसका मतलब यहाँ पे भी क्या आएगा, A cross B intersection A cross C क्या आएगा आपका, फाइव आएगा। इसका मतलब अपने पास जो एल एच एस और जो आर एच एस आया है वो इक्वल आया है। इसका मतलब अपना क्वेश्चन क्या है, हैप्पी, हैप्पी होते ही ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। इसका मतलब फर्स्ट तो सही है। सेकंड में चलिएगा, इसी में A cross C is the subset of B cross D. Subset आपको पता है क्या होता है, यदि ए क्रॉस सी का एवरी एलिमेंट क्या हो, is a also a element of B cross D हो, तो उसको हम क्या बोलते हैं भाई, सबसेट हो गया ये वाला सेट इसका, ठीक है। तो चलिए अब आगे चलते हैं भाई क्या है। तो यहाँ से सॉल्यूशन, पहले हमें ए की ज़रूरत होगी, तो ए सेट क्या आपका वन टू है, और आपको देखिएगा कि सी की ज़रूरत होगी तो सी आपके लिए ये, फिर देखिएगा आपके लिए, ठीक है। तो पहले हम क्या करते हैं, और आपके लिए किसकी ज़रूरत होगी, बी डी, यानी बी की सभी की ज़रूरत है भाई यहाँ पे, तो बी को भी यहाँ पे राइट डाउन कर लो भाई, वन टू थ्री फोर, और यहाँ से क्या आएगा भाई डी, ये आएगा फाइव सिक्स सेवन एट। यहाँ तक कोई दिक्कत किसी को नहीं होगी आई होप। अब चलते हैं भाई, पहले हम क्या करेंगे भाई, ए क्रॉस सी करेंगे। अब ए क्रॉस सी में ए का कितना है भाई, अब इसका Cartesian Product देखो भाई किसके साथ, सी के साथ, तो फाइव और सिक्स। अब वही बात है, तीर मारना सीख जाओ बस आप तो। यहाँ से वन का तीर फाइव को लगा और वन का तीर किसको लगा, सिक्स को लगा, और यहाँ से टू का तीर फाइव को लगा, टू का तीर सिक्स को लगा, यहाँ तक, ठीक है। अब इसी में आपको क्या देखना, दूसरा क्या देखना आपको, कि आपको देखना है भाई B cross B cross D, B cross D, तो बी कितना है भाई वन टू थ्री फोर, और इसका क्रॉस प्रोडक्ट किसके साथ है भाई, फाइव सिक्स सेवन एट, ठीक है। ये तो आप क्या करने वाले हो आप यहाँ से, तो यहाँ से आपके लिए देखिएगा कि वन का तीर फाइव को लगा और वन का तीर देखिए सिक्स को लगा, वन का तीर सेवन, वन का तीर एट को, और यहाँ से टू का तीर फाइव को, टू का तीर सिक्स को, ठीक है। ये बस ये एरो लगाना सीख जाओ आप तो, और है कुछ नहीं है यहाँ पे। ये आएगा एट, फिर और भी एलिमेंट्स आएंगे भाई इसमें, ये बड़ा सेट है। फोर का फाइव के साथ, फोर का सिक्स के साथ, फोर का सेवन के साथ, फोर का एट के साथ, ठीक है, सेम फाइव सिक्स सेवन एट, तो ये पूरा आया। अब देख लो कि इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, कॉमन क्या आ रहा है वो देख लीजिए। एक तो ये, ये कॉमन आ रहा है, कॉमन का मतलब इसका क्या एवरी एलिमेंट इसके अंदर है क्या वो देख लो आप। तो ये देखिएगा कि वन सिक्स है, वन सिक्स भी है, टू फाइव है, तो टू फाइव ये रहा, टू सिक्स भी है, टू सिक्स भी है। इसका मतलब जो ए क्रॉस बी का every element is also a B cross C, ठीक है। और इनको एक एलिमेंट की तरह ट्रीट करते हैं, ये अपना सेट है भाई, ठीक है। ये इनको कॉमास की से क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं भाई, मैं भूल गया हूँ लेकिन आपको करना है, ठीक है। ये तो ये क्या हो गया भाई, ये क्या होंगे भाई, ए क्रॉस, यहाँ से क्या होगा, A cross is subset of B cross C, because क्या है कि एवरी एलिमेंट ऑफ किसका, A cross C is also element of कौन सा आ गया भाई, ये अपने पास B cross B cross D, ये हो गया, ठीक है, यहाँ तक।